दिल्ली में जो है वीकेंड कर्फ्यू लग गया उसमें क्या बंद रहेगा क्या खुला रहेगा तो आप जो है खुदी मिनिस सुद्यूदिया से सुन लीजिए तो इसलिए आज डीडियमे की बैठक में सरकार ने कुछ फैसले लिए उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि दिल पूरी होने पर हॉस्पिटल या कोई बहुत एसेंशल जरूत पर ही बाहर निकले लेकिन सेटरडे संडे को कर्फ्यू का पालन करें घर में रहें वर्क फ्रॉम होम करें या परिवार के साथ बैठें दूसरा के सिस ना बढ़ें इसलिए ये भी फैसला लिया गया कि जितने अनलाइन या वर्क फ्रॉम होम कराया जाएगा तो गौर्मेंट ऑफिस DOC रएंगे या उनलाइन वोड परिएंगे फ्राइवेट ऑफिसेंग ऐसेंट को 50% कि ऑप्याइन रखें और 50% आलाइन या वर्क फ्रॉम होम रिखें एक और समस्य अब इसले दिनों में आ रही थी कि जो हमारे bus stops हैं दिल्ली में लोग क्योंकि किसी ना किसी काम से बाहर निकल ही रहे हैं तो जो bus अधे हैं bus stops हैं bus stand है छोट छोटे और जो metro के stations हैं वो super spader बनने का खत्रा आ रहा था क्योंकि आधी संख्या कर दी गई थी metro में capacity की और साथ साथ buses में भी capacity की वो आधी कर दी आने लग रही थी bus stops पर बहुत लंबी-लंबी लाइन लग रही थी वहां भीड हो रही थी कई जगे भी एने अंतरित भी हुई और ऐसे में Corona Omicron जो है वो super spread हो सकता है वहां से इसलिए इसको देखते हुए ये भी फैसला लिया गया कि बसें और मेट्रो पूरी capacity पे चलेंगी लेकिन एक भी वेक्ति को बिना मास्क के अंदर अलाव नहीं किया जाएगा तो अगर आप बस में जा रहे हैं या मेट्रो में जा रहे हैं तो बिना मास्क के आपको किसी भी कीमत पर अलाव नहीं किया जाएगा ना सिर्फ चढ़ना बलकि वहां यात्रा करना भी अलाव नहीं होगा लेकिन बस और मेट्रो आप फुल capacity पे चलेंगे ये भी decision दिया गय लाएगा है